नमस्कार, Samridh Jharkhand से मैं ज्योति अपने चुनावी एक्सप्रेस में पहुँच चुकी हूँ। चंदन क्यारी विधायक, भाजपा के प्रत्याशी, सूबे के मंत्री Amar kumar Bauri के पास। सबसे पहले तो सर आपका Samridh Jharkhand में बहुत बहुत स्वागत और प्रत्याशी के रूप में दोबारा आपको टिकट मिला उसके लिए बधाई।
बहुत धन्यवाद, आप सबको जोहार।
हम लोग जानना चाहते हैं कि आपकी जो सीट है वो सिटिंग सीट है, वो अचानक से गठबंधन पार्टनर के साथ हॉट सीट बन गई, कैसे?
यह अपना राष्ट्रीय नेतृत्व और प्रदेश का नेतृत्व जो पिछले 20 साल से यहाँ गठबंधन है एनडीए का, जिसमें पिछले बार वह सीट आजसू के खाते में था, वापस वो बीजेपी के लगातार पाँच साल में किए गए कार्यों और वहाँ हम लोगों ने जो सरकार की उपलब्धियों को घर घर तक पहुँचाने का काम किया और आज चंदनक्यारी जो पिछड़ा चंदनक्यारी के रूप में जाना जाता है, पाँच साल में ही वो विकसित चंदनक्यारी के रूप में जाना जाने लगा है। तो वह चंदनक्यारी स्वाभाविक रूप से बीजेपी के लिए सीटिंग सीट थी और इसी कारण से जो गठबंधन की जीत हुई वह उस सीट के लिए भी, लेकिन राष्ट्रीय नेतृत्व में धन्यवाद आभार व्यक्त करना चाहूँगा अपने प्रदेश नेतृत्व को भी, आदरणीय मुख्यमंत्री जी को और आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष जी को, संगठन महामंत्री जी को, कि उन्होंने पूरा भरोसा रखा है और यह सीट बीजेपी के खाते में आई और बीजेपी ने आज बीजेपी ने आज उम्मीदवार बनाया है। तो मैं उनके उम्मीदों पर खरा उतरूंगा। चंदनक्यारी के दो लाख तीस हज़ार से ज़्यादा जो मतदाता हैं उनके उम्मीदों पर, उनके कसौटी पर खरा उतरने की संपूर्ण प्रयास करूंगा और मुझे पूर्ण विश्वास है कि वो ज़रूर मुझे वापस पाँच साल के लिए एक पूर्ण बहुमत की सरकार जो पैंसठ पार का नारा भारतीय जनता पार्टी ने दिया है, उससे पैंसठ पार के नारे में चंदनक्यारी भी एक कमल खिला करके नई विधानसभा जो भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में बना है झारखंड में पहली बार, उस विधानसभा में प्रतिनिधित्व का मौका निश्चित रूप से देगा।
सर, लोजपा, आजसू, बीजेपी सारे अलग हैं, तो क्या अभी भी नारा है पैंसठ पार का अकेले दम पे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने जो अपना कार्य किया है और जो स्थिर सरकार भारतीय जनता पार्टी ने दी है और जो संगठन ने लगातार पाँच साल और इससे पहले भी गांव-गांव घर-घर तक जो अपनी पहुंच बनाई है, अपने देवतुल्य कार्यकर्ताओं के बदौलत, अपने पदाधिकारियों के मेहनत के बदौलत और कुशल संगठनकर्ता, अपने रणनीतिकार आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष भाई अमित शाह जी के नेतृत्व में, तो हम लोग पूरे इक्यासी सीट पे हमारी तैयारी है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी इस मत का समर्थक रही है कि सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास लेकर के हम आगे बढ़ना चाहते हैं। इसलिए जो भी हमारे साथ इस भारत के निर्माण में, झारखंड के निर्माण में, इस प्रदेश के निर्माण में धरती आबा आज बिरसा मुंडा जी की जन्म जयंती भी है, जिनके नाम पर यह झारखंड बना। तो उनके उस सपनों का झारखंड बनाने के लिए जो भी लोग साथ आना चाहते हैं, हम लोग हमेशा, चाहे वो कितना भी छोटा हो, चाहे कितना भी उसको हम लोग साथ लेकर के जाना चाहते हैं। और आपने देखा होगा कि लोकसभा के चुनाव में जब चौदह लोग जो हमारी सीटें हैं, उसमें भी हम लोगों ने सहयोगी पार्टनर को अपने पाँच बार के नॉन कंटेस्टेड जो हमारे सांसद थे, उनको उनके सीट को भी हम लोगों ने उनको ऑफ़र करके दिया और आज वो भी प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। तो हम लोगों का हमेशा प्रयास रहता है कि सबके साथ रह करके झारखंड के निर्माण में, जो झारखंड के सकारात्मक निर्माण में, झारखंड को आगे बढ़ाने में जो भी पार्टी आना चाहती है इस अभियान में, इस महान अभियान में, वो साथ लेकर के चले और हमारा हमेशा से उनको साथ लेने का ही प्रयास रहता है। हम लोग इसके समर्थक हैं।
भाजपा और आजसू पुराने मित्र रहे हैं तो उनके बिछड़ने पे कुछ कहना चाहेंगे?
आ, हम लोगों ने चुनाव की रणभेरी बजने के बाद अपने क्षेत्र की जनता से किए हुए कमिटमेंट के साथ वापस जनता के पास जा रहे हैं। आ, कहना जनता को है और जनता कहेगी और बड़े बुलंदी के साथ कहेगी। सोलह तारीख को चंदनकियारी में मतदान होना है और जनता जो कहेगी उसका तेईस तारीख का प्रकटीकरण भी हो जाएगा, तब आपको सारे विषयों का सवाल जवाब अपने आप सभी लोगों को मिल जाएगा।
भाजपा कैडरों की मानी जाती है, कैडर प्राथमिकता दी जाती है, तो ऐसे में सरयू राय, अर्जुन मुंडा थोड़े से अलग दूरी दूरी से लग रहे हैं, सारा कारभार लग रहा है कि अकेले रघुवर दास जी पे है, तो क्या कहना चाहेंगे इस पे?
नहीं नहीं, सभी पूरा संगठन एक है, ऊपर से लेकर नीचे तक सब लोग एक साथ, आदरणीय प्रधानमंत्री जी से लेकर के हमारे बूथ पे बैठने वाले एक कार्यकर्ता तक हम एक साथ भाजपा परिवार के सभी लोग मिल करके माँ भारती की सेवा के लिए और उस अंत्योदय के महान लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और इसमें कहीं किसी प्रकार का भी शक नहीं है और कोई संकोच नहीं है, सब मिल करके हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और सब पूरा नेतृत्व मिल करके पैंसठ पार का जो नारा हम लोगों ने दिया है, हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व ने दिया है, वो पैंसठ पार के नारे को हम लोग पूरा करेंगे और फिर से पूर्ण बहुमत की सरकार रघुवर दास जी के नेतृत्व में हम लोग बनाएंगे। इसमें कोई भी शक नहीं करनी चाहिए, कहीं भी शंका नहीं करनी चाहिए। और झारखंड की जनता ने भी इसको देखा है, इसका रसवादन किया है कि पाँच साल जो पूर्ण बहुमत की सरकार रही, उससे पहले जो चौदह साल की जो अनस्टेबल गवर्नमेंट थी और जिसमें ब्लैकमेलिंग और सत्ता को साधने के लिए, लोगों को अपने हित को साधने के लिए किस तरह से झारखंड के सवा तीन करोड़ जनता के सपनों को तिलांजलि और सपनों को जो है मटियामेट करने का जो काम किया गया था, जब बाबा बिरसा मुंडा जी के जन्म जयंती के अवसर पर यह खुशखबरी पूरे झारखंड में आई है कि सभी इक्यासी सीटों पर भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत के संकल्प के साथ जनता के बीच जाना चाह रही है। तो जनता भी आश्वस्त है कि जो झारखंड में पूर्ण बहुमत के लिए एक सरकार पूरी तरह से तैयार है, उसने करके दिखाया है। और दूसरी तरफ उसे तमाम लोगों का ठगबंधन, जिसमें भानुमति के पिटारा की तरह कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने अपना कुनबा जोड़ा जैसा स्थिति करके किसी तरह से सत्तासीन हो करके और झारखंड के इस संसाधनों को वापस अपने हाथ में लेकर के जनता से दूर अपने परिवार का, अपने हित का, अपने स्वार्थ का साधन करने का जो उनका एक मनसा है, उसको झारखंड की जनता, सवा तीन करोड़ जनता जनता उसको कुटराघात करेगी और दूध का दूध पानी का पानी करते हुए वापस 2014 की तरह ही 2019 में पूर्ण बहुमत की सरकार पैंसठ सीट के पार बनाएगी।
सर, महाराष्ट्र और हरियाणा का रिज़ल्ट देखने के बाद और वहाँ सरकार की जो स्थिति थी, एक जगह एक पुराने सहयोगी को छोड़ा गया, एक जगह नए सहयोगी को जोड़ा गया, तो ऐसे में आजसू के साथ ऐसी मतभेद क्यों?
देखिए, ये तो उनको तय करना है। आपने देखा होगा हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व ने साफ तौर पे कहा है, हम लोग हमेशा सबको साथ लेकर के चाहे कितना भी छोटा क्यों सहयोगी दल क्यों ना हो, लेकिन भारतीय जनता पार्टी इस मत का मैंने पहले भी कहा है कि सबको साथ लेकर के चलना है, जो झारखंड के लिए, देश के निर्माण के लिए आगे आना चाहते हैं, जो सकारात्मक आना चाहते हैं, जो परिवारवाद से, अपने स्वार्थ से ऊपर उठ करके सोचते हैं, जो सोचते हैं कि मेरे ही भाई, मेरे भतीजा, मेरा मौसा, मेरा ये नहीं बने, हम सब लोग मिल करके झारखंड का सिर्फ विधायक और सांसद नहीं, झारखंड के निर्माण के लिए, देश के निर्माण के लिए जो आगे आ सके, ऐसे लोगों को साथ में लेकर के उस परम लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए, माँ भारती को सेवा करने के लिए, झारखंड को परम वैभव पर ले जाने के लिए, इसको आगे एक विकसित झारखंड बनाने के लिए, यहाँ के युवाओं के सपनों को पूरा करने के लिए जो भी साथ आना चाहते हैं हम लेने के लिए तैयार हैं। अब आ, उनका क्या मत है, उनकी क्या प्राथमिकताएं हैं, उनकी क्या अभिलाषा अभिलाषा या लिप्सा है, ये तो वही जानेंगे।
आपके क्षेत्र चंदन क्यारी के लिए आपकी क्या प्राथमिकताएं हैं, क्या लक्ष्य रखा है आपने?
अपने चंदन क्यारी की जनता के मान, अभिमान, स्वाभिमान को सर्वोच्च स्थान दिलाना, चंदन क्यारी को एक मॉडल टाउन के रूप में विकसित करना, चंदन क्यारी में वो तमाम नागरिक सुविधाएं देना जिसकी लालसा के चाहत में लोग बोकारो, धनबाद या फिर दूसरे शहरों में अपने परिवारजनों के साथ जाते हैं, वो सारी सुविधाएं चंदन क्यारी में दे करके चंदन क्यारी के युवाओं को रोजगार के साथ चंदन क्यारी में जो बिजली की समस्याओं पे हम लोगों ने पूरी तरह से ओवरकम पाया है, पूरी तरह से उसका हम लोगों ने उसे निर्मूलीकरण किया है। आगे खेतों तक पानी पहुंचाने के जो हमारा एक महत्वाकांक्षी लक्ष्य है, उस लक्ष्य को प्राप्त करते हुए चंदन क्यारी को एक विकसित चंदन क्यारी बनाते हुए, चंदन क्यारी को एक स्वाभिमानी और आत्मनिर्भर चंदन क्यारी बनाते हुए, चंदन क्यारी के हर एक व्यक्ति को अभिमान को, स्वाभिमान को जागृत करते हुए इस झारखंड के और देश के निर्माण में हम लोग आगे बढ़े, इसी लक्ष्य के साथ हम लोग अगला पाँच साल वापस चंदन क्यारी की सेवा का इच्छा रखते हैं, निवेदन करते हैं।
तो चंदनकियारी के हर एक वोटर को, हर एक इंसान को उनकी स्वाभिमान की रक्षा के लिए, उनके सारे अधिकारों के लिए एक बार फिर से प्रत्याशी Amar kumar Bauri आपके सामने हैं। धन्यवाद।